Google Darshan चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। हम आपको आज plam tree and fruit यानी aaloo Bukhara ka ped और उसके फल के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं, तो वीडियो को देखते रहें। तो ये aaloo Bukhara ka ped बहुतायत हिमालय और ऊंचाई वाले क्षेत्रों में ही पाया जाता है, प्लेन में अलग वैरायटी का पाया जाता है। तो आप देख सकते हैं कच्चा plam fruits है, कच्चा है, पका हुआ नहीं है, कच्चा है अभी तक। और बेहतरीन फल लगे हुए हैं इस पेड़ पर और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। और शरीर में मिनरल्स और विटामिन्स, फाइबर्स की भरपूर मात्रा में वो करता है। plam fruits ये लगे हुए हैं, देखो कितना अच्छा aaloo Bukhara है। ये पकेगा तब और भी अच्छा है, लेकिन कच्चा भी स्वादिष्ट रहता है, कोई खा पाए तो खट्टा ज़रूर होता है। और आप देख सकते हैं इसके पत्ते देखिए, हम fruit तोड़ रहे हैं, आपको वो भी दिखाएंगे। और साथ में ये देखिए इसका पत्ता aaloo Bukhara ऐसा होता है, आप देख सकते हैं। और ये इसके कच्चे प्लम्स, कच्चा aaloo Bukhara देख सकते हैं। और साथ में ये पेड़ है, पेड़ की ऊंचाई भी ठीक ठाक जाती है, इसमें होगी 10 से 15 फीट की अच्छी ऊंचाई है। और वैसे फ़िलहाल Arunachal Pradesh में स्थित है ये fruit. बाकी Himachal, Uttarakhand, Jammu and Kashmir, north east के अरुणाचल, आसाम के पर्वतीय क्षेत्रों में, सिक्किम इस साइड ये बहुतायत पाया जाता है और अच्छी क्वालिटी का पहाड़ी इलाकों में मिलता है। बाकी आजकल <clears throat> मैदानी इलाकों में भी अलग वैरायटी के, अच्छी अच्छी वैरायटी के एग्रीकल्चर विभाग द्वारा रिसर्च के बाद बताए जा रहे हैं। ये पकता जा रहा है, फट रहा है। वैसे इसमें, इस पेड़ में न तो कोई किसी प्रकार की फर्टिलाइजर्स यूज, स्प्रे कुछ नहीं हो रहा है, इस कारण ये फट रहे हैं। ठीक है, बाकी आप देख सकते हैं प्लम्स अगर आपको कहीं मिले तो बच्चों को भी खिलाएं, खुद भी खाएं, सबको प्लम्स का इस्तेमाल करवाएं। अच्छा fruit है, जिनको वज़न नहीं बढ़ाना चाहिए और fruit खाना चाहिए तो इसको खा सकता है, इससे वज़न बहुत ही कम मात्रा में बढ़ता है। और हम इसमें से 5-10 तोड़ेंगे कच्चे प्लम्स और उन खाकर इस्तेमाल करेंगे। आप देख सकते हैं बेहतरीन है मतलब प्लम्स का fruit.
और ये हमने तोड़ के एक बर्तन में रखे, पानी में धो के देखो कच्चा प्लम्स ऐसा दिखता है। खाने में खट्टा मीठा दोनों स्वादिष्ट, दोनों स्वाद है, न मीठा न खट्टा, खट्टा और मीठा दोनों बहुत बेहतरीन। तो आप भी कभी अगर fruit खाने का मन करे, बाज़ार में दिखे तो अवश्य ख़रीदें। इसका पौधा भी लगा सकते हैं आप, हम आपको काट के दिखाएंगे। तो देखो काटते हैं, अभी मध्य से कम लाल है, पूरा लाल हो जाएगा, बाहर से ब्लैक जैसा हो जाता है, पका हुआ प्लम्स होता है aaloo Bukhara. देखिए इसमें एक बीज भी होता है, इसका बीच में उसको आप वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रिया अदा और धन्यवाद। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य करें। यह हमारा आपसे विशेष अनुरोध समझो या विनम्र अनुरोध समझें। इसी के साथ मिलते हैं एक अगले वीडियो में कुछ नया टॉपिक लेके।